Hello everyone, welcome to my YouTube channel SHUBH SHUBH BOLO। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। थैंक यू सो मच ढेर सारा प्यार देने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स में बोलते हैं कि मेरा रीडिंग जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल सभी के साथ रेजोनेट कर रहा है। तो आज भी हम लोग एक रीडिंग करेंगे और ये जुलाई मंथ एंड रीडिंग होगा। हम लोग चेक करेंगे कि आपका हेल्थ वाइज कैसा जाएगा, फाइनेंस कैसा है, करियर कैसा जाएगा और स्पिरिचुअल गाइडेंस। ओके, सो ये एक जनरल रीडिंग होगा, ये आपके साथ मैच कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, बट मैं होप करूंगा कि ये आपके साथ मैच करे। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट्स में डेफिनेटली मेरे को बोलिएगा, रेजोनेट करे तो भी बोलिएगा, अगर रेजोनेट नहीं कर रहा है तो फिर गाइडेंस डेफिनेटली फॉलो कीजिएगा। ओके, सो <clears throat> शफल स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चेक करेंगे आपका ओवरऑल जनरल एनर्जी अभी आ, कैसा है। लेट्स सी। आज पूरा रीडिंग आपके रिगार्डिंग रीडिंग होगा, तो अपने ऊपर फोकस कीजिएगा। ओके, लेट्स सी आपका ओवरऑल जनरल एनर्जी क्या है अभी। ये एंड ऑफ मंथ रीडिंग है, यहाँ पे मैंने लव इंक्लूड नहीं किया है, लव सिचुएशन का हम लोग अलग से रीडिंग लेके आएंगे। Okay, let's see what is the general energy. Okay, five of pentacles <clears throat> और eight of pentacles. Okay, so basically आपका जो जनरल एनर्जी ये है कि किसी ने आपको आ, अपनी जिंदगी से शायद बाहर निकाल दिया है और इस वजह से इस पेन को आप बहुत ही कंस्ट्रक्टिव वे में यूज कर रहे हैं। आप इसी दर्द को अपने ऊपर जो है आप वर्क अपने ऊपर काम कर रहे हैं इसी दर्द को लेके, और खुद के ऊपर इतना मेहनत कर रहे हैं ताकि आप एक अच्छे मुकाम पे पहुंचे। ओके, बहुत ही ज़्यादा आप अब अभी थोड़ा सा हार्ड वर्किंग मोड में है और इधर उधर किसी भी चीज़ में आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है। बेसिकली आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं ताकि फाइनेंशियली आप स्टेबल हो पाए और जो दर्द आपको मिला है, जो दुख आपको मिला है, वो फिर से आपकी ज़िंदगी में रिपीट ना हो। ये कोई भी सेक्टर का हो सकता है, ये हो सकता है फाइनेंस में शायद कुछ प्रॉब्लम हुआ था, इस वजह से आप बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं, या किसी भी और सेक्टर में हो सकता है, फैमिली वाइज भी हो सकता है, लव वाइज भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। But you felt like you are left out in the cold. आपको किसी ने ग्रांटेड ले लिया, आपके साथ बहुत ज़्यादा गलत हुआ है, जिस वजह से एक तरह से आपने बहुत सफ़र किया है। ओके, काफ़ी ज़्यादा आपने सफ़र किया है और अभी फ़िलहाल आपका एनर्जी ऐसा है कि अब बस, अब मैं और इन सब चीज़ों पे कंसंट्रेट नहीं करूँगा या नहीं करूँगी। अभी हम सिर्फ अपने ऊपर काम करेंगे, मेहनत करेंगे और कुछ बन के दिखाएंगे। ओके, हेल्थ वाइज हो सकता है, फाइनेंस वाइज हो सकता है, कोई भी सेक्टर हो सकता है, आप बहुत ज़्यादा अपने ऊपर काम कर रहे हैं, which is very good. Okay, let's see health sector कैसा है अभी। Let's see July and आपका हेल्थ कैसा जाएगा। ये एक जनरल रीडिंग है, ये आपके साथ मैच कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, बट मैं होप uh, करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के साथ ये रेजोनेट करे। ओके, नहीं करता है तो कोई बात नहीं। Okay, the justice and three of swords. Okay, bottom of the deck. Bottom of the deck obviously आपके दिल में मैंने जो ओवरऑल जनरल एनर्जी से भी वही सेम चीज दिखा। मैं लास्ट वीडियो में भी मैंने बोला था I am a very good reader. <laughs> तो आ, मजाक को साइड में रखते हुए बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दर्द लेके आप जी रहे हो। आ, दिल के अंदर वो शायद आ, आपका दिल टूटा हुआ है, हार्ट ब्रोकन है, किसी प्रॉबली प्यार के सिलसिले में बहुत ज़्यादा आपने आ, आपको दर्द मिला है, धोखा मिला है, इस वजह से आप इतना ज़्यादा अलग वे में अभी अपना ज़िंदगी चला रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, बट दिल दिल के अंदर वो दर्द अभी भी आपके दिल के अंदर है। देयर इज़ अ चांस के uh, आपको uh, जो है आपके चेस्ट पेन होने के भी चांसेस हो सकते हैं। ओके, uh, हो सकता है कि uh, आपको लिटरली बहुत ज़्यादा बॉडी एक हो, मतलब बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन हो, खास करके चेस्ट चेस्ट पेन का बहुत ज़्यादा चांसेस है। हो सकता है थोड़ा सा अपना आ, कुछ लोगों के लिए मैं बोलूँगा थोड़ा सा अपना आ, दिल का भी ध्यान रखिएगा। There is a chance of mild heart attack और दिस काइंड ऑफ थिंग। ये बहुत कम लोगों के लिए है, हर एक के लिए नहीं होगा, बट हो सकता है क्योंकि एक वाइडर ऑडियंस हम लोगों का वीडियो देख देखते हैं, तो हो सकता है कि माइल्ड कुछ अटैक आए या कुछ हो, बट आपको समझ में नहीं आएगा। Okay, so be very careful, be very careful. Chest pain या uh, पेट दर्द या कुछ भी, अगर फ्रंट साइड में कोई पेन हो तो उसको नज़रअंदाज मत कीजिएगा, डॉक्टर दिखाइएगा। ओके, हो सकता है कि आ, सर्दी खांसी, अभी तो सीज़न वैसा है तो उस तरह का कुछ हो सकता है, फ्लू हो सकता है आपको। ओके, एंड हेल्थ वाइज ये जो फ़ेज़ है ना, ये जो दर्द है, जो दर्द लेके आप जी रहे हो, डिप्रेशन है या दिल का दर्द है, इस वजह से आप मायूस है, mentally physically you are not able to move, ऐसा भी हो सकता है। तो इन सब चीज़ों से धीरे धीरे करके आपका आ, आप बेटर हेल्थ के तरफ़ जाएँगे। ओके, अभी नहीं बट टाइम लगेगा, बट जस्टिस आपके साथ होगा। अगर वो दर्द मिला है आपको, उस दर्द से भी आपको छुटकारा मिलेगा। Okay, there is a chance के थोड़ा सा आपको सर्दी खांसी इस तरह का चीज़ें होने का, मैं आ, इसको हेल्थ वाइज ही रख रहा हूँ और कुछ ना बोल के ज़्यादा। और आ, हो सकता है कि थोड़ा सा हेडेक, थोड़ा सा हेडेक हो एंड बुखार, बुखार टाइप का भी थोड़ा सा हो सकता है। ओके, फीवर, फीवर होने के भी चांसेस हैं। हेल्थ वाइज uh, इतना ही, बट uh, जो भी आप, आपका अगर कुछ पेन या कुछ दर्द अगर होगा दिल के अंदर या हार्ट के अंदर या चेस्ट पेन या इस तरह का अगर कुछ होने के चांसेस अगर है तो फिर डेफिनेटली आपको एक डॉक्टर दिखाना चाहिए। ओके, डॉक्टर का सलाह लीजिएगा, उसको इग्नोर मत कीजिएगा, ये मैं बोलना चाहूँगा। और बाकी I think छोटा मोटा फीवर, फ्लू, वायरल्स इस तरह का चीज़ें होने के भी चांसेस हैं, बट वो बहुत ज़्यादा हावी नहीं होगा, हल्का फुल्का ही होगा, इतना कुछ uh, उसमें सीरियस होने वाला कुछ नहीं है। बट जो सीरियस चीज़ है वो दिल का दर्द ही है अभी फ़िलहाल के लिए। तो हेल्थ वाइज अगर मैं बोलूँ तो because of heart pain, because of your broken heart, आपको किसी भी चीज़ में मन नहीं लगा। तो हेल्थ वाइज आपका अच्छा होने के बावजूद भी because of that heart break आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। ओके, सो हेल्थ वाइज भी आपको कुछ अच्छा फील होगा नहीं। Let's see finance and career wise कैसा जाएगा अभी। Finance and careers for, okay, finance and career for students, for those जो जॉब करते हैं, for business people. Let's see. Okay okay so जो कार्ड जंप करके आया था, Seven of Wands, the Death card और bottom of the deck is Ten of Cups. Okay, so finance wise, career wise, students, business people, सभी को मैं यही बोलना चाहूँगा कि आपका जो अभी जो फेज चल रहा है उसमें 360 डिग्री चेंजेस आने के चांसेस है। एब्सोल्युटली अ ट्रांसफॉर्मेशन। अगर खराब जा रहा है फेज तो उसमें एक 360 डिग्री टर्न होगा और वो बहुत ही अच्छा होने के चांसेस है। अगर बहुत अच्छा जा रहा है तो उसमें 360 डिग्री टर्न होगा और धीरे धीरे करके वो थोड़ा सा नेगेटिव वे में जा सकता है। Okay, there is a huge chance of 360 degree changes. आप हैरान हो जाएँगे कि इतना ड्रास्टिक एक चेंजेस आपको देखने को मिलेगा आपके career wise, career and finance wise. Okay, अगर फाइनेंस में अगर इनकम बहुत कम आ रहा है तो इतना चेंजेस आएगा कि इनकम बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाएगा, और अगर इनकम बहुत आ रहा है तो हो सकता है कि एक चेंजेस कुछ होगा और थोड़ा सा कम अर्निंग या इस तरह का कुछ हो सकता है। ओके, तो take it how it resonates. आपका अभी का जो business wise, career wise, finance wise जो एनर्जी होगा वो uh, ऐसा होगा कि आप लोग अपने चारों ओर एक बाउंड्री बना के रखेंगे, बाकी लोगों से आप थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करेंगे और अपने लिए स्टैंड लेंगे बेसिकली। ओके, किसी और का कोई भी बात आप इस मोमेंट पे सुनना समझना पसंद नहीं करेंगे। फाइनेंस रिलेटेड आपको ये लगेगा कि अभी अगर आ, मुझे कुछ करना है, जो कि पहला आपका ओवरऑल जनरल एनर्जी में भी वही दिखा था, hard work. So hard work के लिए आपको अपने लिए स्टैंड लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आप वो स्टैंड लेने वाले हैं। And bottom of the deck the Ten of Cups, there is a chance कि आपका डे ड्रीमिंग हो। डे ड्रीमिंग एज इन आप सपना देखेंगे कि एक बहुत ही अच्छा फैमिली, बहुत ही अच्छा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, इन सब चीज़ों का आप डे ड्रीम करोगे, दिन में सपना देखना, और उस सपने के लिए आप हार्ड वर्क करेंगे, अपने लिए स्टैंड लेंगे, लोगों से थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करेंगे और एक बाउंड्री बना के रखेंगे अपने चारों ओर ताकि कोई आपको हार्म ना कर पाए, और कोशिश करेंगे ताकि आपका एक ट्रांसफॉर्मेशन हो, ओके, बेटरमेंट की ओर, बेटरमेंट की ओर, ताकि आपका ये जो ड्रीम है इसको आप फुलफिल कर सको। ब्यूटीफुल। ओके, लेट्स सी आपका स्पिरिचुअल गाइडेंस, यूनिवर्स की तरफ से स्पिरिचुअली क्या गाइडेंस आने वाला है आपके लिए। स्पिरिचुअल मैसेज जुलाई एंड सभी के लिए ये एप्लीकेबल होगा। Let's see.
Okay, Knight of Cups, Seven of Cups, Seven of Pentacles. Hmm. So the guidance is you are extremely confused, you are extreme, आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं, आप अपने एनर्जी को बहुत सारी चीज़ों में लगाने का कोशिश कर रहे हैं, आप ये भी करना चाहते हैं, वो भी करना चाहते हैं, वो भी करना चाहते हैं, तो बहुत सारा चीज़ आपके दिमाग में चल रहा है, आप कंफ्यूज्ड हैं, बहुत सारी चीज़ों में आप अपना इनपुट्स देने का ट्राई कर रहे हैं। तो इस तरह से अगर आप, हो सकता है कि इसी चीज़ के ज़रिए एक ऐसा अपॉर्चुनिटी आपके ज़िंदगी में आए जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट दे सकता है, ओके, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको एक तरह से स्टेबिलिटी दे सकता है। तो if you are investing into various things, okay, अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं अलग-अलग जगह पे, या फिर अगर आप मल्टी टैलेंटेड हैं, तो उन सब चीज़ों के ऊपर आपको काम करना होगा। अगर आपका अलग-अलग बिजनेस है या बहुत सारी चीज़ों में आपका इंटरेस्ट है, तो उन सब चीज़ों में सिर्फ सोचने के बजाय अगर सिर्फ आप सोचते रहेंगे कि आज करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे, आज आ, मेरे को जिम में भी मेरा इंटरेस्ट है, मुझे यूट्यूब वीडियो बनाने में भी मुझे इंटरेस्ट है, ट्रैवलिंग में भी मेरा इंटरेस्ट है, शॉपिंग में भी मेरा इंटरेस्ट है, जॉब करने में भी आ, मुझे इंटरेस्ट है, मुझे हेल्थ वाइज कुछ डेवलपमेंट अच्छा लगता है, या फिर मुझे सैलून में जाना अच्छा लगता है। तो बहुत सारे चीज़ों में अगर आपका इंटरेस्ट है या दोस्त बनाने में आपका इंटरेस्ट है, कुछ भी share market, savings, bank related कोई काम, तो इस तरह का अगर कुछ चीज़ों में आपका, बहुत सारी चीज़ों में अगर आप इंटरेस्टेड है, तो सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होगा, आपको एक तरह से एक्शन लेना होगा, सिर्फ सोचने से नहीं होगा। और पर्टिकुलरली जिस चीज़ पे आप सबसे ज़्यादा आपका इंटरेस्ट है उस चीज़ के ऊपर आपको काम करना होगा, जो कि बाद में जाके बहुत ही एक स्टेबल एक स्टेबल मोड में वो कन्वर्ट होने के चांसेस है उसका। ओके, बहुत ही खूबसूरत, but slow, it's very slow. अभी नहीं होगा, अभी इमीडिएट वे में नहीं होगा, बट the guidance is कि आपको अपने ऊपर काम करते रहना होगा, वेटिंग uh, फेज से बाहर निकल के। जो आपका ओवरऑल जनरल एनर्जी है uh, कि आप लोग हार्ड वर्क कर रहे थे, उसी हार्ड वर्किंग फेज में ही आपको रहना होगा। आपको ये नहीं सोचना है कि मैं इतना हार्ड वर्क कर रहा हूँ बट मेरे को मेरा uh, उसका रिजल्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा, बट आपको वो डेस्परेशन, वो वेटिंग वाला चीज़ उसको छोड़ना होगा। ओके, देन वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो ये था आपका जुलाई एंड ओवरऑल रीडिंग। हम लोग लव रीडिंग जुलाई एंड का कल ट्राई करूंगा मैं, कल uh, मैं लेके आऊँगा। So thank you so much for watching this video. Will see you in the next video कल भी। सो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।